नमस्कार बच्चों। बच्चों, उम्मीद है कि आप अपने स्थान पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज आपसे कुछ बात करनी है, आपसे कुछ पूछना है। आप सोच रहे होंगे सर क्या पूछना चाहते हैं। बच्चों, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप जब घर में किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, किसी सामान की ज़रूरत पड़ती है, तो क्या आप सामान लेने जाते हैं? स्वयं जाते हैं, मम्मी पापा के साथ जाते हैं और कहाँ जाते हैं? तो आपको याद आ रहा होगा कि कभी हम जब सब्जी खरीदने जाते हैं तो कहीं पर एक साप्ताहिक बाज़ार लगता है। अगर हमें दूध लाना है तो हम कहीं पास वाली दुकान से लेकर के आते हैं और जब हमें कोई ब्रांडेड चीज़ खरीदनी होती है तो हम किसी शॉपिंग मॉल में या शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में जाते हैं। तो बच्चों, आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो इसी से जुड़ा हुआ विषय है और हमारा जो आज का अध्याय है उसका नाम है हमारे आसपास के बाजार। ये kaksha सात का अध्याय सात है। तो बच्चों, इस अध्याय में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? इस अध्याय में हम जो विभिन्न प्रकार के बाजार हैं, जैसे साप्ताहिक बाजार है, जैसे मोहल्ले की दुकानें हैं, जैसे शॉपिंग मॉल या कॉम्प्लेक्स है, ये पढ़ेंगे और साथ में ये भी देखेंगे कि किस प्रकार जो बाजार हैं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, उनकी एक श्रृंखला है। और साथ ही हम ये भी देखेंगे कि ये जो बाजार हैं क्या वो कहीं समानता की बात करते हैं या असमानता की बात करते हैं। तो बच्चों, आइए हम सबसे पहले साप्ताहिक बाजार की बात करें। अब बाजार तो आपको पता ही है, जहाँ पर चीज़ें मिलती हैं। अब ये जो दूसरा शब्द है साप्ताहिक, आपको उसको सुनकर के भी समझ में आ रहा होगा। साप्ताहिक अर्थात जो सप्ताह में एक बार लगता है, यानी ये निश्चित दिन होता है कि उस दिन वो फलां जगह पर वो बाजार लगेगा। ये जो बाजार है वो सब्जियों का भी हो सकता है, फलों का भी हो सकता है, कपड़ों का भी हो सकता है और कई बार ये सारी चीज़ें एक जगह इकट्ठी भी मिलती हैं। ये जो साप्ताहिक बाजार में दुकानें लगती हैं, अभी आपको पता ही है, क्योंकि वो हफ्ते में एक बार लगती हैं, सप्ताह में एक दिन लगती हैं, तो वो कभी यहाँ पे लगती हैं, कभी कहीं और लगती हैं, और इसलिए ये जो दुकानें हैं वो पक्की नहीं होती। जो दुकानदार हैं सामान लेकर के आते हैं, वो सुबह सामान को लगा देते हैं और शाम को उठा करके ले जाते हैं, फिर अगले दिन कहीं और उस अपने सामान को ले जाते हैं और फिर वहाँ पर जा कर के बाज़ार लगा लेते हैं। अब चूंकि इसका नाम साप्ताहिक इसलिए पड़ा क्योंकि सप्ताह में एक दिन ही वो एक जगह पर लगता है, बाकी दूसरे दिन वो अलग-अलग जगह पर लगता है। साप्ताहिक बाज़ारों में बहुत सी चीज़ें सस्ते दामों पर मिल जाती हैं। ऐसा इसलिए कि जो पक्की दुकानें होती हैं उन्हें अपनी दुकानों के कई तरह के खर्चे जोड़ने होते हैं। उन्हें दुकानों का किराया, बिजली का बिल, सरकारी शुल्क आदि देना पड़ता है। इन दुकानों पर काम करने वाले कर्मचारियों की तनख्वाह भी इन्हीं खर्चों में जोड़नी होती है। साप्ताहिक बाज़ारों में बेची जाने वाली चीज़ों को दुकानदार अपने घरों में ही जमा करके रखते हैं। इन दुकानदारों के घर के लोग अक्सर इनकी सहायता करते हैं, जिससे इन्हें अलग से कर्मचारी नहीं रखने पड़ते। साप्ताहिक बाज़ार में एक ही तरह के सामानों के लिए कई दुकानें होती हैं, जिससे उनमें आपस में प्रतियोगिता भी होती है। यदि एक दुकानदार किसी वस्तु के लिए अधिक कीमत मांगता है तो लोगों के पास यह विकल्प होता है कि वे अगली दुकानों पर वही सामान देख लें जहां संभव है कि वही वस्तु कम कीमत में मिल जाए। ऐसी स्थितियों में खरीदारों के पास यह अवसर भी होता है कि वे मोल तोल करके भाव कम करवा सकें। बच्चों, यहाँ पर आपको अपनी किताब में एक चित्र दिखाई दे रहा है। यहाँ पर समीर और उसका जो रेडीमेड वस्त्रों का व्यापार है उसके बारे में बताया गया है। आइए इसके बारे में पढ़ें। यहाँ तस्वीर में आप देख रहे हैं, समीर साप्ताहिक बाजार का एक छोटा व्यापारी है। वह शहर के एक बड़े व्यवसायी से कपड़े खरीदता है और सप्ताह भर में छः अलग अलग जगहों के साप्ताहिक बाज़ारों में कपड़ों को बेचता है। समीर और दूसरे कपड़ा व्यापारी इकट्ठे आते जाते हैं। इसके लिए वे किराए की मिनी वैन ले लेते हैं। उसके ग्राहक सामान्यतः आसपास के ग्रामीण होते हैं। दीपावली, पोंगल या ऐसे ही त्योहारों के मौके पर वह अच्छा व्यवसाय कर लेता है। बच्चों, इन साप्ताहिक बाज़ारों का एक फ़ायदा तो ये होता है कि वो जो चीज़ें कोई ग्राहक खरीदना चाहता है तो उसको वो एक ही जगह पर मिल जाती हैं। इनमें सब्जियां भी होती हैं, फल भी होते हैं, फूल भी होते हैं, कपड़े भी होते हैं और भी कई तरह की चीज़ें होती हैं। और एक फ़ायदा ये होता है कि जो ग्राहक हैं उनको सामान लेने के लिए दूर दूर तक नहीं जाना पड़ता। तो इस प्रकार ये ये जो साप्ताहिक बाज़ार हैं वाकई में ग्राहकों को बहुत बड़ा फ़ायदा पहुंचाते हैं। एक बड़ी बात यह है कि यहाँ पर जो वस्तुओं के दाम होते हैं वो दूसरे बाज़ारों की तुलना में कम होते हैं। आइए बच्चों, अब हम एक दूसरे बाज़ार की बात करें और ये जो बाज़ार है वो आपके घर के आसपास ही होता है और इसलिए इसको मोहल्ले की दुकानें कहा जाता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि अगर हमें कोई ऐसी चीज़ की ज़रूरत पड़ गई जो अभी चाहिए या घर के राशन की, जैसे हमें दूध चाहिए, हमें तेल चाहिए या हमें अपनी जो स्टेशनरी का सामान है वो जो है वो हमें घर के आसपास की दुकानों में या मोहल्ले की दुकानों में ही मिल जाता है। अब यहाँ पर एक तो कुछ दुकानें पक्की होती हैं और इसके साथ साथ इस मोहल्ले में कुछ दुकानें ऐसी भी होती हैं जो पक्की नहीं होती, जैसे फुटकर विक्रेता होते हैं, वो सड़कों पर सामान बेचते हैं, जैसे कोई फल विक्रेता है, कोई सब्जी विक्रेता है। अब ये जो बाज़ार है, चाहे वो एक प्रकार से तेल का है, चाहे वो स्टेशनरी का है, चाहे दंत मंजन का है या किसी अन्य चीज़ का है, चाहे वो फुटकर विक्रेता जैसे फल है, वो एक प्रकार से क्योंकि मोहल्ले में होते हैं और इसलिए इनको मोहल्ले की दुकानें कहा जाता है। अब बच्चों, ये जो मोहल्ले की दुकानें हैं इनके देखो कितने फ़ायदे होते हैं। एक तो बड़ी बात होती है कि वो हमारे घर के पास ही होती हैं। अब क्या होता है कि हमारे घर में से अगर कोई 10 साल से ऊपर वाला बच्चा है वो भी जा कर के वहाँ से सामान ला सकता है। और दूसरी बड़ी बात क्या होती है कि वो जब हम चाहें सुबह से शाम तक वो हमें दुकान वहाँ पर खुली मिलती है, क्योंकि ये जो दुकानें होती हैं ज़्यादातर वो घरों में ही होती हैं और इसलिए वहाँ पर जो दुकानदार होते हैं वो घर में ही रहते हैं और इसलिए दुकान को हमेशा खुली रखते हैं। और इसके साथ साथ एक फ़ायदा और भी होता है, क्योंकि हमारे पड़ोस में रहते हैं, वो हमें जानते हैं। अगर हम बाज़ार में या दुकान में कोई सामान लेने जाएं और हमारे पास पैसे नहीं हैं तो वो कहते हैं कोई बात नहीं, बाद में दे देंगे। अर्थात वहाँ पर एक दूसरी व्यवस्था भी चलती है जिसको उधार की व्यवस्था कहते हैं कि आप सामान ले आओ और वहाँ पर कॉपी में जो भी उन्होंने अपना रजिस्टर बना रखा है उसमें नोट करवाओ और जैसे ही महीना शुरू होता है पहले सप्ताह में आप उसका जो भुगतान है वो कर सकते हैं। अर्थात आपको पैसे हमेशा अपने साथ लेकर जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको वहाँ पर जो सामान है वो बाद में आप पैसे दे सकते हैं, वो पैसा, वो जो सामान है वो आपको तुरंत मिल जाता है। तो बच्चों, अभी हमने दो तरह के जो बाज़ार हैं उनकी बात की। आइए अब एक तीसरे तरह के बाज़ार की बात करें और ये जो बाज़ार जिसकी हम बात करने जा रहे हैं उसको शॉपिंग मॉल या शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के नाम से जाना जाता है। कुछ शहरी इलाकों में बहुमंजिला वातानुकूलित दुकानें भी देखने को मिलती हैं, जिनकी अलग-अलग मंजिलों पर अलग-अलग तरह की वस्तुएं मिलती हैं। इन्हें मॉल कहा जाता है। इन शहरी दुकानों में आपको बड़ी-बड़ी कंपनियों का ब्रांडेड सामान भी मिलता है और कुछ बिना ब्रांड का सामान भी मिलता है। विज्ञापन वाले अध्याय में आपने पढ़ा था कि ब्रांडेड सामान जिसे कंपनियां बड़े-बड़े विज्ञापन देकर और क्वालिटी के दावे करके बेचती हैं, महंगा होता है। कंपनियां अपने ब्रांडेड उत्पादों को बड़े शहरी बाज़ारों और अपने विशेष शोरूमों में बेचने के लिए रखती हैं। बिना ब्रांड के उत्पादों की तुलना में इस ब्रांडेड सामान की कीमत का बोझ केवल कुछ लोग ही उठा पाते हैं। बच्चों, एक और छोटा सा बाज़ार होता है जिसकी हम बात करना चाहेंगे और वो होता है फेरी वाला। आपने देखा होगा आपके घर के आसपास कोई साइकिल पे, कोई मोटरसाइकिल पे या कई बार कोई गाड़ी पे सामान बेचने आता है और वो कपड़े भी बेच रहा होता है या कोई सब्जी बेच रहा होता है या कोई अन्य उत्पाद बेच रहा होता है और वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता है कि ये सामान ले लो, ये सामान ले लो। अब ये जो फेरी वाला है, अब इसका सामान जो है सस्ता होता है क्योंकि इसका जो खर्चा है वो सिर्फ सामान को लाने का है। अब देखो, जो सामान को रखने का जो दुकान है वहाँ पे जो बिजली का बिल होता है वो उसको नहीं, उसका भुगतान करना पड़ता और ना ना ही उसके साथ कुछ अन्य कर्मचारी होते हैं जिनकी उसे तनख्वाह देनी पड़ती है। तो एक प्रकार से जो फेरी वाला है वो भी अपने आप में एक बाजार का ही रूप है। आइए बच्चों, अब हम बाजारों की श्रृंखला के बारे में जानें।
बाजारों की श्रृंखला, ये क्या मतलब हुआ? बाजारों की श्रृंखला का अर्थ है कि जो बाजार हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। अब क्या होता है कि जहाँ पे सामान बनता है हम वहाँ से तो सामान नहीं ला सकते ना। आप समझ रहे होंगे क्यों? क्योंकि जहाँ सामान बनता है वो तो एक बहुत बड़ी मात्रा में सामान बेचते हैं और हमें चाहिए थोड़ा सा। अगर मान लो जहाँ पर कप प्लेट बनते हैं वो तो ट्रक के ट्रक भर कर के दूसरी जगह पे जाते हैं और हमें चाहिए छः कप या छः प्लेट, तो वो हम वहाँ से थोड़ी लेने जाएंगे जहाँ पे सामान बन रहा है, हमें वहाँ वो सामान मिलेगा ही नहीं। तो इसीलिए कुछ लोग होते हैं जो वहाँ से सामान को हम तक पहुँचाते हैं, यानी जो हम अंतिम उपभोक्ता हैं, जो अंतिम रूप से वस्तु का उपभोग करते हैं, हम तक, हम उपभोक्ताओं तक वो लोग वस्तु को पहुंचाते हैं। वे लोग जो वस्तु के उत्पादक, उत्पादक बच्चों वो होता है जो वस्तु का उत्पादन करता है, और वस्तु के उपभोक्ता, उपभोक्ता वो होता है जो वस्तु का उपभोग करता है, सेवन करता है, के बीच में होते हैं, उन्हें व्यापारी कहा जाता है। पहले थोक व्यापारी, थोक व्यापारी होता है जो बहुत बड़ी मात्रा में सामान खरीदता है, मात्रा या संख्या में सामान खरीद लेता है। जैसे सब्जियों का थोक व्यापारी कुछ किलो सब्जी नहीं खरीदता है, बल्कि वह बड़ी मात्रा में 25 से 100 किलो तक सब्जियां खरीद लेता है। इन्हें वह दूसरे व्यापारियों को बेचता है। यहाँ खरीदने वाले और बेचने वाले दोनों व्यापारी होते हैं। व्यापारियों की लंबी श्रृंखला का वह अंतिम व्यापारी जो अंततः वस्तुएं उपभोक्ता को बेचता है, खुदरा या फुटकर व्यापारी कहलाता है। यह वही दुकानदार होता है जो आपको पड़ोस की दुकानों, साप्ताहिक बाजार या फिर शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में सामान बेचता मिलता है। तो बच्चों आपने देखा कि एक व्यापारी होता है थोक व्यापारी, वो क्या करता है, जहां सामान बनता है वहां से सामान लेके आता है या कंपनी उसको सामान वहीं पर पहुंचा देती है। फिर वो क्या करता है, थोक व्यापारी, उसके आगे कुछ और छोटे थोक व्यापारी होते हैं, वो सामान उनको दे देता है। फिर जो छोटे थोक व्यापारी होते हैं वो जो खुदरा विक्रेता होते हैं, जो हमारे घर के आसपास या शॉपिंग मॉल में या किसी अन्य बाजार में दुकानदार के रूप में काम करते हैं, वो खुदरा व्यापारी होते हैं और वो फिर आगे सामान बेचते हैं। अब आप देख रहे हैं कि उत्पादक स्थल से लेकर के अंतिम उपभोक्ता तक जो वस्तु पहुंची है उसको कितने कदमों में या कितने चरणों में से होकर के गुजरना पड़ा है। आइए अब हम आफ्ताब की कहानी पढ़ते हैं जो शहर में सब्जियों का थोक व्यापारी है।
आफ्ताब उन थोक व्यापारियों में से एक है जो बहुत बड़ी मात्रा में खरीदारी करते हैं। उसका व्यवसाय सुबह लगभग तीन बजे से आरंभ होता है। इसी समय सब्जियां बाजार में पहुंचती हैं। यहाँ आप चित्र में देख भी रहे हैं। यही समय है जब सब्जी बाजार या सब्जी मंडी में गतिविधियां तेज हो रही होती हैं। आसपास और दूर दराज के खेतों से ट्रकों, मेटाडोर, ट्रैक्टर की ट्रॉलियों में सब्जियां यहाँ आने लगती हैं। जल्दी ही नीलामी की प्रक्रिया आरंभ हो जाती है। आफ्ताब भी इस नीलामी में शामिल होता है। सब्जियां देखकर वह तय करता है कि आज वह क्या खरीदेगा। उदाहरण के लिए वह आज पाँच क्विंटल फूल गोभी और दस क्विंटल प्याज खरीदता है। शहर में उसकी एक दुकान और गोदाम है जहां वह सब्जियों को रखता और बेचता है। यहाँ वह फुटकर व्यापारियों को सब्जियां बेचता है जो सुबह छः बजे के आसपास वहां आने लगते हैं। यहाँ से दिन भर के लिए खरीदारी करने के बाद ये छोटे व्यापारी लगभग दस बजे के आसपास अपने क्षेत्र में अपनी दुकानें खोल लेते हैं। बच्चों, अभी हमने जो बाजार देखे, ये विभिन्न तरह के बाजार थे जहाँ पर हम जाकर के किसी वस्तु को लाते हैं। लेकिन आजकल ऐसे भी बाजार आ गए हैं कि सामान हमारे घर तक पहुंच जाता है और हमें वहां पर जाने की ज़रूरत भी नहीं जहां से सामान मिलता है या बिकता है। आप सोच रहे होंगे ये कैसे? बच्चों, आजकल का जो युग है वो इंटरनेट का युग है। आजकल आप अपने फ़ोन से, कंप्यूटर से, इंटरनेट से या फ़ोन से ऑर्डर दिए जाते हैं और सामान कंपनी आपके अपने घर तक स्वयं पहुंचा देती है। बच्चों, कुछ ये जो अभी जिन बाज़ारों की बात की उनके बारे में तो हम जानते हैं, लेकिन कई बाज़ार ऐसे होते हैं जिनके बारे में हमें जानकारी बहुत ही कम होती है। आइए उनके बारे में भी थोड़ा सा पढ़ें। इस बाज़ार में बिकने और खरीदी जाने वाली चीज़ें हम सीधे प्रयोग नहीं करते हैं। जैसे एक किसान अपनी फसल की पैदावार बढ़ाने के लिए कुछ खाद और उर्वरकों का इस्तेमाल करता है। ये उर्वरक वह शहर की कुछ खास दुकानों से खरीदता है जहां खाद के कारखानों से माल मंगाया जाता है। एक कार के कारखाने के द्वारा इंजन, गियर्स, पेट्रोल टंकियां, एक्सेल, पहिए आदि अलग-अलग कारखानों से खरीदे जाते हैं, परंतु इस सबसे बेखबर हम कार के शोरूम में अंतिम उत्पाद कार को ही देखते हैं। सभी चीज़ों के बनाने और बेचने की ऐसी ही कहानी होती है। आइए बच्चों, अब हम ये बात करें कि जो बाज़ार हमने देखे, क्या वहाँ पर हमें समानता देखने को मिलती है या असमानता देखने को मिलती है। अगर हम बात करें दुकानदार की, अब हम अलग-अलग बाज़ार की बात कर रहे हैं। हमने देखा कि जो बाज़ार था वो एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स भी है, शॉपिंग मॉल भी है, एक मोहल्ले की दुकान भी है और इसी प्रकार एक जो दुकान है वो साप्ताहिक दुकान भी है। अब यहाँ पे क्या होता है कि अलग-अलग बाज़ारों में दुकानदार का, दुकानदार की जो पूंजी लगती है वो भी कम या ज़्यादा होती है। साप्ताहिक बाज़ार में जो पूंजी है उसकी कम लगती है और जबकि शॉपिंग मॉल में उसकी पूंजी उसको ज़्यादा लगानी पड़ती है। पूंजी का अर्थ यहाँ हम धन से ले रहे हैं और उसी अनुपात में ही उन दुकानदारों को फ़ायदा भी होता है, यानी आमदनी भी ज़्यादा होती है। एक साप्ताहिक बाज़ार में जो आमदनी है किसी दुकानदार की, वो शॉपिंग मॉल वाले दुकानदार से कम होगी, जबकि शॉपिंग मॉल वाले दुकानदार की आमदनी ज़्यादा होती है। तो दुकानदारों के बीच में भी अगर हम देखें तो हमें क्या देखने को मिल रहा है कि दुकानदार भी कम अमीर या ज़्यादा अमीर के रूप में, या कम गरीब या ज़्यादा गरीब, या देखा जाए कि कौन धनी ज़्यादा है और कौन कम धनी है, उसके बारे में बाज़ार से हमें पता चल जाता है या हमें देखने को मिलता है। और इसी प्रकार जो ग्राहक होता है, आपने देखा होगा कि कभी वो फेरी वाले से खरीद रहा है, कभी वो साप्ताहिक बाज़ार में जाकर के सामान खरीद रहा है और कभी वो शॉपिंग मॉल में खरीद रहा है। अब जबकि जो साप्ताहिक बाज़ार है या जो फेरी वाला है और जो सामान शॉपिंग मॉल में बिक रहा है, दोनों के बीच में देखो कितना ज़्यादा अंतर होता है। लेकिन जो ग्राहक हैं वो फेरी वाले के पास भी जाते हैं और साप्ताहिक बाज़ार में भी जाते हैं, जबकि शॉपिंग मॉल में भी जाते हैं। फ़र्क क्या है कि उनके बीच में अगर देखा जाए कि वो कितने अमीर हैं या कितने गरीब हैं, उससे थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाता है कि क्या उनके पास जो धन का बंटवारा है उन दोनों के बीच में बराबर है या नहीं है। और जब हम बाज़ार को देखते हैं या बाज़ारों के इन रूपों को देखते हैं तो वाकई में हमें लगता है कि हमें यहाँ पर बाज़ार के माध्यम से भी लोगों के बीच में असमानता देखने को मिलती है। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये जो अध्याय था अब समाप्त होता है। इस अध्याय में हमने क्या बातें की कि जो बाज़ार के विभिन्न रूप हैं वो कौन-कौन से होते हैं। जैसे हमने बात की साप्ताहिक बाज़ार, मोहल्ले की दुकान, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स या शॉपिंग मॉल, और साथ में हमने ये भी बात की कि ये जो बाज़ारों की श्रृंखला है जिसके माध्यम से वस्तुएं हम तक पहुंचती हैं वो कैसे पहुंचती हैं, और ये भी जाना कि जो बाज़ार हैं वो किस प्रकार समानता या असमानता की तरफ इशारा करते हैं। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये अध्याय समाप्त हुआ। उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा।
आपने कितना जाना, कितना समझा, आइए इसको कुछ प्रश्न उत्तर के माध्यम से जानने का प्रयास करें। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न एक, साप्ताहिक बाजार में निम्न में से क्या-क्या शामिल किया जा सकता है? यह सप्ताह में एक दिन एक निश्चित स्थान पर लगता है। ज़रूरत का सामान एक ही जगह पर मिल जाता है। यहाँ पर चीज़ें सस्ते दामों पर मिल जाती हैं। ये सभी, बिल्कुल इसका जो विकल्प है चौथा, ये सभी इसका सही उत्तर है। प्रश्न दो, निम्न में से कौन सी एक मोहल्ले की दुकान है? विकल्प हैं साप्ताहिक बाजार की दुकान, shopping complex, shopping mall, Verka dairy. बिल्कुल सही, वेरका डेयरी, क्योंकि हम वहाँ से दूध लाते हैं और इसलिए वो मोहल्ले की दुकान हुई। प्रश्न तीन, वह स्थान जहाँ सब तरफ दुकानें ही दुकानें होती हैं और ये एक बहुत बड़ी इमारत में होती हैं और जहाँ सामान ब्रांड वाला या बिना ब्रांड वाला होता है, क्या कहलाता है? और विकल्प हैं साप्ताहिक बाज़ार, किराना दुकान, थोक बाज़ार या शॉपिंग मॉल। बिल्कुल सही, इसका सही उत्तर है शॉपिंग मॉल में ये सारी विशेषताएं देखने को मिलती हैं। अब हम लघु उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न एक, थोक से आप क्या समझते हैं? उत्तर, इसका आशय बहुत बड़ी मात्रा में खरीदना और बेचना होता है और ज़्यादातर इन उत्पादों में सब्जी, फल, फूल, कपड़े आदि शामिल होते हैं। प्रश्न दो, एक फेरी वाला किसी दुकानदार से कैसे भिन्न है? उत्तर, फेरी वाला अपना सामान एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूम घूम कर बेचता है, जबकि दुकानदार एक स्थान पर बैठकर अपना सामान बेचता है। फेरी वाले का सामान दुकानदार से सस्ता होता है क्योंकि दुकानदार को बिजली का बिल भी भरना होता है और दुकान पर रखे हुए लोगों की तनख्वाह भी देनी पड़ती है। प्रश्न तीन, खुदरा या फुटकर व्यापारी कौन होता है? उत्तर, यह व्यापारियों की लंबी श्रृंखला का वह व्यापारी होता है जो अंतिम उपभोक्ता को अपना सामान बेचता है। इसे फुटकर व्यापारी भी कहते हैं, जो हमें पड़ोस की दुकानों, साप्ताहिक बाज़ार या शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में सामान बेचता मिलता है।